तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे आपको call recording एक्टिवेट कैसे करना है, यानी आपका automatic call recording एक्टिवेट कैसे करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए आपको अगर automatic call recording करना है तो आपको सबसे पहले यहाँ पर फ़ोन बुक जो यहाँ पर है आपको कॉलिंग का ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको थ्री डॉट जो दिखाई दे रहे हैं ऊपर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर देखिए कॉलिंग अकाउंट्स के नीचे call recording ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए account not in your contact, देखिए अगर अननोन नंबर से कॉल आ रहा है तो वो कॉल यहाँ पे रिकॉर्ड होगा। ये, ये देखिए हमारा ये जो है नंबर चालू है, यानी ये जो ऑप्शन है हमारा यहाँ पर चालू है, यानी कोई अननोन नंबर अगर कॉल करता है या फिर हम किसी अननोन नंबर को कॉल करते हैं तो उस कॉल का यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए सेलेक्टेड नंबर्स, देखिए हमने नंबर सेलेक्ट कोई नहीं किया है, एक स्पेसिफिक नंबर। यहाँ पे देखिए इसके ऊपर आप क्लिक करके ऑलवेज रिकॉर्ड सेलेक्टेड नंबर्स, ये हमारा एक्टिवेट तो है लेकिन हम कांटेक्ट जो है सेलेक्ट नहीं किया है। आप चाहे तो चूज़ कॉन्टैक्ट पे क्लिक करके आप स्पेसिफिक नंबर आपका सेव है किसी का तो उनका आप call recording करना चाहते हो तो इसके ऊपर आप क्लिक करके सेलेक्ट करके आप रख सकते हैं। यानी अगर आप सेलेक्ट करते हो तो उनका कॉल जब भी आता है या फिर आप कॉल करते हो तो वो जो कॉल है वो रिकॉर्ड हो जाएगा। देखिए इस तरह से जो है एक्टिवेट कर लेना है। अननोन नंबर और सेव नंबर दोनों का ही आप कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो। देखिए ऊपर जो है डिलीट रिकॉर्डिंग, आप जो है delete recording after thirty days, after fourteen days, after seven days के पुराना वाला रिकॉर्डिंग जो है आप मिटाना चाहते हैं या फिर डिलीट करना चाहते हो तो ऑटोमेटिक आप इन ऑप्शंस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप नेवर पिक रहने देना है उसे। ओके, इस तरह से जो है आप रिकॉर्डिंग जो है अपने मोबाइल में एक्टिवेट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी, बहुत आसान तरीके से आप जो है call recording इनेबल करके आप call recording कर सकते हैं। धन्यवाद।